आचार्य चाणक्य के अनुसार व्यक्ति को अपने जीवन में ऐसी चीजों से हमेशा दूरी बनाकर रखनी चाहिए जो उसके जीवन के एक बुरे दौर का कारण बन जाए। आचार्य चाणक्य ने मानव कल्याण के लिए बेहद सरल और अच्छे सुझाव दिए हैं, जिन्हें हर कोई आसानी से पालन करके सुख समृद्धि के साथ सफलता पा सकता है। चाणक्य नीति ने अपनी नीतियों के द्वारा सैद्धांतिक पक्ष की बजाय व्यवहारिक पक्ष पर अधिक बल दिया गया है। उन्होंने अपनी नीतियों में ऐसे नियमों के बारे में बताया है कि जिनका पालन करके व्यक्ति खुद को मौत के मुंह में जाने से बचा सकता है। आचार्य चाणक्य ने अपनी एक नीति में बताया है कि ऐसी कौन सी चीजें हैं जो व्यक्ति के लिए अधिक कष्टदायी होती हैं। ये चीजें व्यक्ति को पृथ्वी पर ही नरक का स्वाद चखा देती हैं। आइए जानते हैं किन लोगों से थोड़ा संभल कर रहने की जरूरत है। आचार्य चाणक्य ने कहा है कि व्यक्ति को दुष्ट स्वभाव वाली पत्नी, नीच स्वभाव के दोस्त, जवाब देने वाला नौकर और घर में रहने वाले सांप से बचकर रहना चाहिए, क्योंकि यह लोग व्यक्ति को अधिक कष्ट देने से लेकर मौत की कगार में लाकर खड़ा कर देते हैं। आचार्य चाणक्य का मानना है कि स्त्री का शरीर ठीक होने के साथ साथ उसके स्वभाव को सही होना बेहद जरूरी है। अगर दुष्ट प्रवृत्ति की स्त्री घर आ जाए तो खुशहाल जीवन जीने वाले घर को तबाह कर सकती है। ऐसी स्त्री के घर में रहने से हर कोई परेशान रहता है। इसके साथ ही पति भी घुट घुट कर जीता है। हर किसी व्यक्ति का एक ऐसा दोस्त होता है जिससे वह अपने सुख दुख का साथी मानता है, उससे अपने जीवन की छोटी से बड़ी परेशानियों को शेयर करता है और उससे सलाह भी लेता है। लेकिन जो लोग कपटी मित्र रखते हैं वह लोग आपको कभी भी धोखा दे सकते हैं। अपने फायदे के लिए आपकी गुप्त बातें भी दूसरों से शेयर कर सकते हैं। ऐसे विश्वासघाती मित्रों के होने पर काफ़ी असहनीय दर्द होता है, इसलिए ऐसे दोस्तों से तुरंत ही दूरी बना लेनी चाहिए। घर में कभी भी ऐसा नौकर नहीं रखना चाहिए जो हर एक बात में आपको जवाब देता हो। घर में मौजूद नौकर आपके हर एक सीक्रेट को जानते हैं। ऐसे में जवाब देने वाले नौकर आपके लिए आने वाले समय में खतरनाक साबित हो सकते हैं, क्योंकि उनसे आप ज़्यादा कुछ कह नहीं सकते हैं। ऐसे में यह अपने मालिक को ही नुकसान पहुंचा सकते हैं। आचार्य चाणक्य के अनुसार जिस घर में सांप का वास होता है, यानी जिस घर में बार बार सांप निकलते हैं, तो वहाँ मृत्यु का भय हमेशा बना रहता है। इसलिए जिस घर में सांप का वास हो तो वहाँ कोई उपाय करके उन्हें हटा देना चाहिए या फिर उस घर को छोड़ देना चाहिए।